जिला अभिभाशक संस्था के बैनर तले अधिवक्ताओं ने आधा दिन कार्य का बहिशकार करते वे अपनी मागों के संदर्व में प्रधान मंत्री के नाम जिला कलेक्टर को ग्यापत स्वापा अधिवक्ता रैली के रूप में न्याहले से कलेक्टरेट पहुचे जिला अभिभाशक संस्था के अधिक्षो गोपाललाल गुर्जर ने बताया कि नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्य मंत्री रहने के दौरान बार कॉंसिल अफ इंडिया के गोल्डन जुबिली समारों में मुख्य अतीथी थे तब उन्होंने कहा था कि वे प्रधान मंत्री बनेंगे तो अधिवक्ता एवं वकालात के व्योसाय वेलफेर के लिए अधिवक्ताओं की मांगों के अनुरूप प्रावधान करेंगे बार बार निवेदन करने के बार भी प्रधान मंत्री ने अपने वादों को पूरा नहीं किया है अधिवक्ताओं ने ग्यापन में मांग की गही हैं कि अधिवक्ताओं के परिवार को 20 लाक रुपए का बीमा कवर दिया जाए अच्छे से अच्छे हॉस्पिटल देश और विदेश से बाहर मेडिकल की सुवी था इत्यादी प्रदान किये जाए अधिवक्ताओं के अधिवक्ताओं को लेकर कि जो वक्ताओं के इत्मे थी उनको अब तक माना नहीं गया इसलिए हम ये आवाज उठा रहे हैं बीसिया इसे लेकर निचली दालों के तक सभी एधिवक्ता एक जुटाओं करके हमारी दस मांगें जो उन्होंने आश्वास दिया था जिसके अधार में मानने चीए इसके लिए हमने आज एक आपन दिया है वक्ति लोग की सामाजिक सुरक्ष्या सोशल चेक्रोटी को लेकर एक बार कॉंसे लोग इंडिया का सम्मेलन हो था है इंदाबाग पे जिसमें स् उसका ही मुख्यबंत जिते हैं घुजरात के उन्होंने ही ये कारिक्रम रखवाया था और सारी वेवस्ताएं की थी बार कॉंसिल के ऑफ इंडिया के सम्मेलन में उन्होंने ये का था कि वकिलों की जितनी भी मांगे है सोशल सेर्कुरटी की उनके पेंशन की हुई उनके व हम ये रखा कि 11 हो तो पूरे हिंदुस्तान में जिस्टिक हैट्वार्टर पे कलक्टर और सब डिविजनल हैट्वार्टर पे एस्डियों को ग्यापन देंगे